हेलो स्टूडेंट्स, आज हम जो है स्किंटिलेशन डिटेक्टर या Scintillation Counter हम स्टडी करने वाले हैं। अभी तक आपने अपने प्रीवियस lecture के अंदर आयनाइजेशन चैम्बर, प्रोपोर्शनल काउंटर ये सब पढ़ा, तो वहाँ से आपको पता चला जब भी हमें किसी हाई किसी भी चार्ज पार्टिकल को मुझे डिटेक्ट करना है तो उसके लिए जो है हमें जो है डिफरेंट काउंटर्स की मदद लेनी पड़ती है, यानी कि डिफरेंट काउंटर्स की हेल्प से जो है हम चार्ज पार्टिकल को क्या कर पाते हैं बच्चे, डिटेक्ट कर पाते हैं। तो यहाँ से एक हमारे पास काउंटर निकल के आता है, that is Scintillation Counter, और ये बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव डिवाइस है। इसका यूज़ जो है बेसिकली हम हाई एनर्जी रेडिएशंस को डिटेक्ट करने के लिए या मेज़र करने के लिए जो हम यूज़ करते हैं। तो ये किस प्रिंसिपल के ऊपर वर्क करता है वो देख लेते हैं कि जब when a high energy radiation strikes a fluorescent material it produces tiny flashes of light and these flashes are called scintillations and it can be detected with the help of photomultiplier tube. तो इसमें क्या होता है बच्चे, हम जो है हाई एनर्जी रेडिएशंस को जो है फ्लोरेसेंट मटेरियल के ऊपर स्ट्राइक करवाते हैं, तो जब फ्लोरेसेंट मटेरियल के ऊपर हाई एनर्जी रेडिएशन जो है स्ट्राइक करेंगी तो क्या करती हैं बच्चे, एक tiny flashes of light produce करती है, और इन फ्लैशेस ऑफ लाइट जो प्रोड्यूस हुई हैं इनको क्या कहते हैं बच्चे, स्किंटिलेशन। यानी कि जब रेडिएशंस फॉल करी फ्लोरेसेंट मटीरियल पे तो उन्होंने क्या किया बच्चे, स्किंटिलेशन प्रोड्यूस किया, ठीक है ना, स्पॉट्स प्रोड्यूस किए, और इनको जो है फर्दर हम जो है फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब की मदद से हम इनको डिटेक्ट कर लेते हैं। फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब में जब हम इसको पास करेंगे तो हमें जो है बच्चे पल्स मिलती है, और उस पल्स को हम फर्दर जो है एम्पलीफायर में से पास करते हैं, उस पल्स की हाइट बढ़ा देते हैं, और उसके बाद फर्दर इसको जो है काउंटर में से पास करके हम क्या कर लेते हैं बच्चे, काउंट कर लेते हैं कि कितनी पल्स डेवलप हुई है। तो ये था बेसिकली इसका प्रिंसिपल। तो प्रिंसिपल आप अगर आपसे पूछे तो क्या कहोगे कि जब भी कोई रेडिएशंस फ्लोरेसेंट मटेरियल के ऊपर फॉल करती हैं तो स्किंटिलेशंस प्रोड्यूस करती हैं, और इस, इस स्किंटिलेशन को हम फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब में से हम क्या कर लेते हैं, डिटेक्ट कर लेते हैं। तो अब हम देखते हैं इसकी वर्किंग एंड कंस्ट्रक्शन। देखो सबसे पहले कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं। कंस्ट्रक्शन में क्या है हमारे पास, जो पुराने ज़माने के जो Scintillation काउंटर्स होते थे उसमें क्या होता था, एक वायर होती थी और उसके ऊपर एक टिप होती थी। इस टिप को हम क्या करते थे, ये स्मॉल वायर है और ये टिप है, इसको हम जो है रेडियम ब्रोमाइड से या फिर आप कह सकते हो कोई भी रेडियो एक्टिव मटेरियल से हम डिप कर लेते थे और उसको जो है स्क्रीन के फ्रंट पे रख देते थे। और ये जो स्क्रीन होती थी हमारी, इसके ऊपर जो है ल्यूमिनेंस होता था, यानी कि ल्यूमिनेंस कोटिंग होती थी, यानी कि जिंक सल्फाइड या आप कह सकते हो टंगस्टन, कैल्शियम टंगस्टन, इन सब की हम क्या करके रखते थे, कोटिंग करके रखते थे। तो ये जो स्क्रीन होती थी उसको हमने किससे कोट किया हुआ है, जिंक सल्फाइड से हमने कोट किया हुआ है। उसके बाद जो है इस पूरे अरेंजमेंट को हम किस में रखते थे, डार्क में रखते थे। और यहाँ पे हमने क्या लगा रखा है बच्चे, माइक्रोस्कोप लगा रखा है, तो हम यहाँ से क्या करते थे, देखते थे। तो हम होता क्या था इसके अंदर कि आपको पता है इस टिप को हमने क्या किया हुआ है, रेडियो एक्टिव सोर्स से डिप किया हुआ है। तो ये जो टिप है इसको हमने डिप किया हुआ है रेडियो एक्टिव मटीरियल से।
तो जैसे ही आपको पता है कि रेडियो एक्टिव मटेरियल है, ये क्या करेगा, अपने में से अल्फा पार्टिकल्स एमिट करेगा। तो जैसे ही अल्फा पार्टिकल्स निकलेंगे वो क्या करेंगे, इस ल्यूमिनस को एक्साइट कर देंगे। एक्साइट कर देंगे तो हम ए बेसिक होगा क्या कि हमें जो है, यहाँ पे अलग-अलग पॉइंट्स पे हमें क्या नज़र आएगा, स्पॉट्स नज़र आएंगे, ठीक है। तो जैसे ही अल्फा पार्टिकल इसके ऊपर स्ट्राइक करेंगे, स्क्रीन के साथ स्ट्राइक करेंगे, हर टाइम हमें क्या मिलेगा, एक स्पॉट मिलेगा, ठीक है। हर टाइम हमें क्या मिलेगा, एक ब्राइट स्पॉट मिलेगा। जब जैसे ही जो है अल्फा पार्टिकल इस स्क्रीन के ऊपर स्ट्राइक करेंगे तो वैसे वैसे हमें क्या मिलेगा, एक ब्राइट स्पॉट्स हमें मिलेंगे। तो हम जो है माइक्रोस्कोप की मदद से जो है हम एक सर्टेन टाइम में हम देखते हैं कि कितने स्पॉट्स जो है वो प्रोड्यूस हुए हैं, ठीक है। ये होल अरेंजमेंट को हम क्या कहते हैं बच्चे, स्पिनथेरिस्कोप। तो हम क्या बेसिकली काउंट करते हैं, इस माइक्रोस्कोप की मदद से हम क्या काउंट करते हैं, कितने नंबर ऑफ ब्राइट स्पॉट्स जो है प्रोड्यूस किए हैं, ठीक है। तो ये अरेंजमेंट आपकी क्या कहलाती है बच्चे, स्पिनथेरिस्कोप, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या है बच्चे कि ये जो प्रोसेस है दैट इज़ वेरी टेडियस, यानी कि बहुत टायरिंग प्रोसेस है कि आप हर बार क्या देखते जा रहे हो। और इसके लिए तो आपको अच्छी तरह से जो है, अ, एक विज-, परसिस्टेंस ऑफ विज़न आपको चाहिए होगा, तभी जो है आप अच्छी तरह से जो है स्पॉट्स को काउंट कर पाओगे। और जो है बेसिकली इसमें जो है हमारे पास जो हम काउंट कर सकते हैं ना, उसकी जो लिमिट होती है ना वो कितनी होती है, हंड्रेड, हंड्रेड पर मिनट, ठीक है ना। हंड्रेड स्पॉट्स आप पर मिनट तक ही काउंट कर सकते हो। तो this is the limit of resolution, ठीक है ना, आप इतनी ही काउंट कर सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं। तो उसको ओवरकम करने के लिए हमारे पास जो है मॉडर्न Scintillation Counter आया था। इसके अंदर क्या होता है बच्चे, हम सोर्स ले लेते हैं वही कोई भी इंसिडेंट रेडिएशन, ठीक है ना, हाई एनर्जी रेडिएशन, उसको हम क्या करते हैं बच्चे, फॉस्फर में से पास करते हैं, ठीक है ना। जैसे हम इसमें फॉस्फर में से पास करेंगे, या आप कह सकते हो जो भी हमारा काउंटर है वो किससे मिलके बना हुआ है, किसी फ्लोरेसेंट मटेरियल में से। तो हम Scintillation Counter में क्या है, हम सोर्स को Scintillation Counter में से पास करेंगे और वो मटेरियल किससे मिलके बना हुआ है, Scintillation Counter आपका, अ, मतलब इट कंसिस्ट ऑफ, आप ये कह सकते हैं कि Scintillation Counter के अंदर जो है हमारे पास एक फ्लोरेसेंट मटेरियल है, एक उसका ब्लॉक है, और वो क्या है बच्चे, बेसिकली आपका फॉस्फर हो सकता है, या आप उसको स्किंटिलेटर भी कह सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से जब हम पास करेंगे तो ये क्या करेगा बच्चे, फ्लैशेस ऑफ लाइट प्रोड्यूस करेगा, क्योंकि सोर्स से जब फॉस्फर के ऊपर जो है रेडिएशंस फॉल करेंगी तो क्या करेंगी, फ्लैशेस ऑफ लाइट प्रोड्यूस करेंगी। इस फ्लैशेस ऑफ लाइट को आप फर्दर जो है फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब में से पास करेंगे। जब आप फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब में से पास करोगे तो ये जो फ्लैशेस ऑफ लाइट थी, ये जो एनर्जी थी in the form of radiation, it gets converted into electric pulse, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका, जो हमारे पास रेडिएशंस आ रही थी इन द फॉर्म ऑफ यानी कि जो लाइट आ रही थी in the form of radiations, it gets converted into electric pulse, ठीक है ना, with the help of photo multiplier. तो इलेक्ट्रिक पल्स को हम फर्दर क्या करेंगे बच्चे, एम्पलीफाई करेंगे, तो हम उसको किस में से पास करेंगे, एम्पलीफायर में से पास करेंगे, तो जो पल्स होंगी वो एम्पलीफाई हो जाएंगी और उसके बाद जो है हम उस एम्पलीफाइड पल्स को हम जो है काउंटिंग डिवाइस के अंदर जो है पास करेंगे। तो काउंटिंग डिवाइस का काम क्या होता है, इन पल्सेस को क्या करना बच्चे, काउंट करना। कई बार ऐसे भी हो जाता है कि हमें ना किसी सर्टेन हाइट की पल्सेस ही चाहिए होती हैं, तो वही हमें चाहिए होती है कि काउंटिंग डिवाइस में जाके काउंट हो। तो आप यहाँ पे बेसिकली आप एक और चीज़ भी लगा सकते हो, आप डिस्क्रिमिनेटर भी लगा सकते हो। तो डिस्क्रिमिनेटर का काम क्या होता है कि जो शॉर्ट हाइटेड पल्सेस हैं उसको वो रिमूव कर देता है और एक डिज़ायर्ड जो लेवल हमने सेट किया होता है उसी हाइट की पल्सेस को वो काउंटिंग डिवाइस में क्या करेगा, पास करेगा। तो यहाँ से आपको पता चला इंसिडेंट रेडिएशन को हम फ्लोरेसेंट मटेरियल के ऊपर स्ट्राइक करवाएंगे तो हम वो क्या करेंगी, फ्लैशेस ऑफ लाइट प्रोड्यूस करेंगी। उस लाइट को हम किस में पास करेंगे, फोटो मल्टीप्लायर में पास करेंगे, ठीक है ना। और फोटो मल्टीप्लायर में पास करने के बाद हमें क्या मिलेंगी, वो रेडिएशंस को इलेक्ट्रिक पल्सेस में कन्वर्ट कर देगा। फिर पल्सेस को हम एम्पलीफाई कर देंगे एम्पलीफायर की मदद से और उसको फर्दर हम क्या कर देंगे बच्चे, काउंटिंग डिवाइस में डाल के हम उसे काउंट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली होता क्या है, जब सोर्स में से यानी इंसिडेंट रेडिएशन जो है फॉस्फर मटेरियल के ऊपर फॉल करती हैं तो क्या होता है, तो ये जो फॉस्फर एटम्स होते हैं ना, तो ये क्या करती हैं, इन एटम्स को एक्साइट कर देती है या क्या कर देती है, आयनाइज कर देती है। तो जो एक्साइटेड एटम्स होते हैं ना, तो एक्साइटेड एटम्स जो होंगे ना वो फर्दर जब ग्राउंड स्टेट में आएंगे अपने तो लाइट्स एमिट करेंगे, ठीक है ना। इस तरह से ये प्रोसेस होगा। कई और ये तो था हमारे पास कि मॉडर्न Scintillation Counter. अब अच्छे से इसकी वर्किंग समझ लेते हैं कि एक्चुअल में होता कैसे है। अब हम जो है बेसिकली वर्किंग हमें पता लग गई, तो मेन जो चीज़ है ना फोटो मल्टीप्लायर, वो हम समझ लेते हैं कि फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब में एक्चुअली में क्या हो रहा है। देखो यहाँ पे हमारे पास क्या इंसिडेंट रेडिएशंस हैं, ये हमारा स्किंटिलेटर है। तो स्किंटिलेटर में क्या होता है, फॉस्फोरस के एटम होते हैं। तो ये जब रेडिएशन इसके ऊपर फॉल करेंगी, या तो एटम को क्या कर देंगे, एक्साइट कर देंगी या कर देंगी आयनाइज, ठीक है ना। जो एक्साइटेड एटम जो लोअर स्टेट में आएंगे तो हमें क्या प्रोड्यूस करेंगे, लाइट एमिट करेंगे, ठीक है ना। फिर लाइट इसके ऊपर फॉल करेगी फोटो कैथोड के ऊपर, ठीक है। तो ये जो फोटो कैथोड है, ठीक है, इसके ऊपर बहुत ही फोटो सेंसिटिव मटेरियल से ये मिलके बना होता है, ठीक है। और जैसे आप ले सकते हो C S three S B, इससे मिलके बना होता है, ठीक है। तो बेसिकली अगर फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब की अगर मैं बात करूँ, ये एक सील्ड ग्लास ट्यूब है, या आप कह सकते हो क्वार्ट्ज से मिलके ट्यूब है, जिसमें एक साइड जो है उसको हम किससे कोट कर लेते हैं, ये जो कैथोड है इसको हम किससे कोट कर लेते हैं, एक फोटो सेंसिटिव मटीरियल से हम इसको क्या कर लेते हैं बच्चे, एक एंड जो ट्यूब का उसको फोटो सेंसिटिव मटीरियल से हम कोट कर लेते हैं। जैसे कि आप ले सकते हो सी ए थ्री एस बी, इससे कोट कर लेंगे।
और या फिर, अ, C, C A three S B से कोट कर लोगे, और इसको क्या नाम दो, गो-, दोगे इसको, फोटो कैथोड, ठीक है। तो हमें ये पता लगा कि इसका एक एंड किससे कोटेड होता है, फोटो सेंसिटिव मटेरियल से कोटेड होता है, और उसको आप क्या नाम देते हो बच्चे, फोटो कैथोड, ठीक है। सील ट्यूब होती है एकदम। उसके बाद हमारे पास क्या होगा, देखो फोटो कैथोड में से क्या निकलेंगे बच्चे, फोटो इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस होंगे। वो जो फोटो इलेक्ट्रॉन्स एमिट होंगे उनकी जो एमिश-, क्वांटम एफिशिएंसी की अगर मैं बात करूँ, क्वांटम एफिशिएंसी की अगर मैं बात करूँ तो वो जो तुम्हारे पास होती है वो कितनी होती है बच्चे, 20 से 30%। यानी कहने का मतलब ये है कि जो फोटो कैथोड से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे उसकी जो क्वांटम एफिशिएंसी है वो कितनी होगी बच्चे, 20 से 30%। यानी कि जब रेडिएशन जो है फोटो कैथोड के ऊपर फॉल करेंगी तो इलेक्ट्रॉन्स की, फोटो इलेक्ट्रॉन्स की निकलने की क्वांटम एफिशिएंसी कितनी होगी, 20 से 30%। इसका मतलब ये है क्वांटम एफिशिएंसी क्या होती है कि कितने number of electrons produced divided by number of photons incident, यानी कि जितने इन-, फोटोन इंसिडेंट हो रहे हैं इस फोटो कैथोड के ऊपर और कितने इलेक्ट्रॉन्स जो है प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो वो कितने फोटो इलेक्ट्रॉन्स जो है प्रोड्यूस कर रहा है फोटो कैथोड, 20 से लेके 30% तक जो है हमें जो है एफ-, इतनी एफिशिएंसी जो है हमें मिल रही है, ठीक है। तो क्या होगा इस, इस फोटो कैथोड में से जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, अब हमने जो है फोटो कैथोड जो है ना उसको हमने सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स, ये तो थे जो इलेक्ट्रॉन निकले this is your primary electron, ये जो इलेक्ट्रॉन निकला this is your primary electron, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं बच्चे, इस फोटो कैथोड के अंदर जो है हम क्या है बहुत सारे क्या लगा रहे हैं बच्चे, सीरीज ऑफ डाइनोट्स लगा रहे हैं, ठीक है। क्या लगा रहे हैं बच्चे, dynodes, D one, D two, D three, D four, ये क्या है हमारे पास सारे क्या हैं, डाइनोट्स हैं। तो डाइनोट्स का काम क्या होता है कि जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स इनके ऊपर फॉल करते हैं ना, ये क्या करते जाते हैं, इनको मल्टीप्लाई करते जाते हैं। जैसे एक इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर फॉल किया है तो अगली बारी में क्या हो जाएगा, ये दो इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस कर देगा, फिर नेक्स्ट में क्या हो जाएगा, ये फर्दर दो प्रोड्यूस करेगा, दो यानी कि फोर इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस करेगा। इस तरह से जो है डाइनोट्स का काम क्या है, इलेक्ट्रॉन्स जो सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको क्या करना बच्चे, मल्टीप्लाई करते रहना, ठीक है। तो हो क्या रहा है यहाँ पे कि जो फोटो कैथोड है it consist of a series of dynodes, ठीक है ना, जिनका काम क्या है सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स को प्रोड्यूस करना, ठीक है ना। जैसे ही इनके ऊपर, इन डाइनोट्स के सरफेस के ऊपर इलेक्ट्रॉन्स, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन्स फॉल करेगा तो वैसे ही क्या करेगा, सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स जो है बनाएगा, ठीक है, सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस करेंगे। और क्या होगा बच्चे, इसका सेकंड काम क्या होगा कि इसका काम क्या है कि म-, इलेक्ट्रॉन्स की क्या करना, मल्टीप्लिकेशन करना, और जब मैक्स, जब अच्छे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है प्रोड्यूस हो जाएँगे उसको हम फर्दर किसके ऊपर स्ट्राइक करवा देंगे बच्चे, ये सारे जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है प्रोड्यूस हुए हैं सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स, ये फर्दर जो है एनोड पे जाके क्या हो जाएँगे बच्चे, कलेक्ट हो जाएँगे। अब देखो जो फर्स्ट डायनोड है उसको हम किस पे पोटेंशियल पे रखते हैं, मान लो 100 वोल्ट पे हमने इसको रखा है, ठीक है। तो नेक्स्ट जो डायनोड्स होंगे ना वो इसी के ही पोटेंशियल के रिस्पेक्टिव में होंगे। अब फर्स्ट के रिस्पेक्टिव में जो है ये डी वन जो हमने 100 वोल्ट पे रखा है तो डी टू इसके रिस्पेक्टिव में कितने वोल्ट पे होगा, 200 वोल्ट पे। ऐसी डी थ्री इसके रिस्पेक्टिव में कितने वोल्ट पे होगा, 300। यानी कि जो सारे डायनोड्स हैं वो उन सबका पोटेंशियल क्या रहेगा, बेसिकली सेम ही रहेगा, ठीक है। तो बस क्या होगा, ये एक के रिस्पेक्ट में दूसरा वाला क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ठीक है। पॉजिटिव पोटेंशियल पे हमने इन सबको क्या रख दिया है, इन सभी डायनोड्स को हमने रख दिया। उसके बाद ये जो एनोड है ये क्या कर रहा है, ये इस तरह की अरेंजमेंट, बाकी जितने भी हमारे जो डायनोड्स कलेक्टेड डायनोड्स लगे हुए हैं उनको जो है हमने स्टेबलाइज जो है पावर सप्लाई दे रखी है और voltage divider potential dividing arrangement की मदद से। अब देखो यहाँ पे जो हमारे पास एनोड है ये किससे मिलके बना हुआ है बच्चे, मेटेलिक डिस्क से मिलके बना हुआ है और वो जो है सेम पोटेंशियल पे है। जैसे हमारा ये जो लास्ट डायनोड जिस पोटेंशियल पे होगा उसी पोटेंशियल पे जो हमने क्या रखा हुआ उसके रिस्पेक्टिव में हमने क्या रखा हुआ है, एनोड को रखा हुआ है, ठीक है। जो लास्ट डायनोड हमारे पास आएगा वो जिस पोटेंशियल पे होगा उसी पोटेंशियल पे हमारा क्या होगा, एनोड होगा, यानी कि ये, ठीक है। तो हुआ क्या है, ये जो डायनोड्स हैं वो एक दूसरे के रिस्पेक्टिव में जो है पॉजिटिव पोटेंशियल पे हमने रखे हुए हैं। तो अब इसकी वर्किंग देख लेते हैं, ये हो क्या रहा है हमारे पास, ठीक है। जैसे ही फोटो इलेक्ट्रॉन्स जो है फोटो कैथोड के ऊपर फॉल करेंगे, जैसे यानी कि आप कह सकते हो सॉरी इंसिडेंट रेडिएशन जो है फोटो कैथोड के ऊपर फॉल करेगी, तो जो फोटो इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस होंगे वो जो है हंड्रेड वोल्ट से एक्सेलरेट होके जो है डी वन के ऊपर फॉल करेंगे। जब वो हंड्रेड वोल्ट से एक्सेलरेट होके फर्स्ट डायनोड के ऊपर जो है फॉल करेंगे तो उनकी जो एनर्जी उन्होंने गेन करी है ये जो है हंड्रेड वोल्ट पे है, तो इलेक्ट्रॉन जो निकला है उसकी जो एनर्जी होगी वो कितनी होगी बच्चे, कितनी एनर्जी से वो मूव करेगा हमारे पास इलेक्ट्रॉन हंड्रेड इलेक्ट्रॉन वोल्ट पे, उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, ये जो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन फोटो इलेक्ट्रॉन निकला है हमारे फोटो कैथोड से उसकी एनर्जी कितनी होगी बच्चे, हंड्रेड इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो ये क्या करेगा, इस जो डायनोड्स है इस सर, इसके सरफेस से कोलाइड करेगा, ठीक है, और कोलाइड करने की वजह से क्या करेगा, एक या दो जो है इलेक्ट्रॉन्स को एमिट करेगा। जैसे इस इलेक्ट्रॉन ने इस डायनोड से टकराया तो उसने दो इलेक्ट्रॉन्स को क्या किया बच्चे, प्रोड्यूस किया, ठीक है। उसके बाद जो है क्या होगा, सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स, ये जो सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स हैं ये भी क्या होंगे बच्चे, असलरेट होंगे विद, और ये जो असलरेट होंगे वो सेकंड डायोड की तरफ असलरेट होंगे और वो भी हमने किस पोटेंशियल पे ही हमने उसको एडजस्ट कर रखा है हंड्रेड वोल्ट, इसके रिस्पेक्ट में ये हंड्रेड वोल्ट है, two hundred minus hundred, hundred volt ही है, ठीक है। तो ये हमने हमारे पास इसके रिस्पेक्ट में ये इसको हमने किसने कितने वोल्टेज दे रखी है, टू हंड्रेड वोल्ट, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन्स जो है फर्दर असलरेट करेंगे और सेकेंडरी, सेकंड डायनोड के ऊपर फॉल करेंगे, फिर सेकंड डायनोड के सरफेस से टकरा के ये क्या करेंगे, फर्दर जो है क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस करेंगे। तो यहाँ पे हमारे दो इलेक्ट्रॉन्स थे, अब कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो गए, इसने कितने किए दो, इसने क्या किया दो और इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस किए, फोर इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो गए। इस तरह से क्या होता जा रहा है, हर बार जो है जब डायनोड्स के सरफेस पे जब इलेक्ट्रॉन्स टकरा रहे हैं तो क्या करते जा रहे हैं, हर बार जो है इलेक्ट्रॉन्स जो है प्रोड्यूस करते जा रहे हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि हर बार जो है इलेक्ट्रॉन का क्या होता जा रहा है, मल्टीप्लिकेशन होता जा रहा है। तो यहाँ से हम ये भी कह सकते हैं जो फोटो मल्टीप्लायर अगर मान लो उसके अंदर जो हमने टेन डायनोड्स लगा रखे हैं तो ten stages of electron multiplication आप कह सकते हो। अगर मैंने दस डायनोड्स लगाए हैं तो दस बार जो है इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे बच्चे, असलरेट होंगे, ठीक है ना, टेन स्टेजेस होंगी और दस बार ही इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है ना।
तो ये जो सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन जो है लास्ट डायनोड पे जब आएँगे वो क्या हो जाएँगे, एनोड पे जाके क्या हो जाएँगे, कलेक्ट हो जाएँगे, ठीक है। और ये जो सारा प्रोसेस है वो कितना लेगा बच्चे, कितना टाइम ले लेते हैं ये सारा प्रोसेस होने में, टेन रेस्ट पर माइनस सिक्स सेकेंड। देखो कितना कम टाइम लगता है, ठीक है। और जो फोटो मल्टीप्लिकेशन हो जाती है, फोटो मल्टीप्लाई ट्यूब ने जितनी एम्प्लीफिकेशन कर दी, जो हमारे पास, हमारे पास जब पल्स आएगी वो कितनी एम्पलीफाई होके आएगी, वो कितनी होके आएगी, एम्प्लीफिकेशन फैक्टर कितना हो जाएगा बच्चे, वो हमारे पास हो जाएगा टेन रेस्ट पर सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास एक ही चीज़ हमें ये पता चली कि ओवरऑल जो एम्प्लीफिकेशन यानी फोटो मल्टीप्लाई ट्यूब से जो ओवरऑल एम्प्लीफिकेशन होके आई है वो कितनी आई है, टेन रेस्ट पर सिक्स। तो एक सिंगल फोटो इलेक्ट्रॉन ने जब कैथोड से निकला, ठीक है ना, उसने क्या किया, टेन रेस्ट पर सिक्स इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस कर दिए फाइनल जो कलेक्ट हुए हैं। देख रहे हो एक इलेक्ट्रॉन ने कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस कर दिए, यानी कि कितनी एम्प्लीफिकेशन हो गई, कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो गए, टेन रेस्ट पर सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। देख सकते हो कि सिर्फ एक फोटो कैथोड में से सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन निकला था और उसने जब एनोड पे जाके हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स कलेक्ट हुए तो वो कितने कलेक्ट हुए, टेन रेस्ट पर सिक्स, ठीक है ना। तो यहाँ से हमें ये पता लग रहा है, अगर मैं बात करूँ इस चीज़ को जर्नलाइज करके देखूँ, जर्नलाइज करके अगर मैं देखूँ तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, अगर मुझे इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लिकेशन फैक्टर मान लो, अगर मैं इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लिकेशन फैक्टर की बात करूँ, फैक्टर, तो उसको मैं अगर मान लो एम लेती हूँ, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लिकेशन फैक्टर क्या है हमारे पास, एम है किसी भी सिंगल डायनोड का, तो कितनी नंबर ऑफ स्टेजेस, बहुत सारी स्टेजेस में से वो फिर पास करेगा, ठीक है ना। तो मान लो ये क्या है, इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लिकेशन फैक्टर है फर्स्ट डायनोड का, ठीक है ना, एक डायनोड का, और एन स्टेजेस में से वो पास करेगा, यानी कि एन डायनोड्स में से पास करेगा, तो मल्टीप्लिकेशन कितनी हो जाएगी बच्चे, तो टोटल एम्प्लीफिकेशन कितनी हो जाएगी, टोटल एम्प्लीफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो कितनी हो जाएगी, एम की पावर एन, ठीक है। देख रहे हो यहाँ पे कि इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लिकेशन फैक्टर अगर एम है और उसने जो है फर्दर कितनी एन स्टेजेस में से अगर उसने पास करना है, एन नंबर ऑफ डायोड्स में से पास करना है, तो टोटल एम्प्लीफिकेशन कितनी हो जाएगी, एम की पावर एन। और कोई भी इलेक्ट्रॉन का लॉस नहीं होगा, जब भी इलेक्ट्रॉन एक स्टेज से दूसरे स्टेज में जाएगा तो कोई इलेक्ट्रॉन का लॉस नहीं होगा। तो यहाँ पे हमारे पास टोटल एम्प्लीफिकेशन जो निकल के आई है वो कितनी निकल के आई है, एम की पावर। तो ये चार्ज मल्टीप्लिकेशन है ना, बिल्डअप, उसने क्या किया, दस और दस से ज़्यादा अगर आप डायनोड्स लगाओगे तो हमारे पे एक सूटेबल पल्स हमें मिल जाएगी। जब हम लेंगे तो सूटेबल पल्स हमें मिल जाएगी, वो सूटेबल पल्स को हम क्या करेंगे, एम्पलीफायर की मदद से एम्पलीफाई कर देंगे और काउंटिंग डिवाइस से हम उसको क्या कर लेंगे, काउंट कर लेंगे। तो एडवांटेजेस देखी जाए तो ये जो है बच्चे हाई एफिशिएंसी है डिटेक्शन की, ठीक है ना, आप हाई बहुत ज़्यादा इसकी एफिशिएंसी होती है कि ये डिटेक्ट कर सके, इनकी शॉर्ट रिजॉल्विंग पावर होती है। और क्या होती है बच्चे, तो अगर आपको एडवांटेजेस में अगर मैं बात करूँ, एडवांटेजेस की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहली एडवांटेजेस क्या है इसकी, high efficiency of detection, high efficiency of डिटेक्शन, ठीक है ना। उसके बाद सेकंड हमारे पास अगर मैं बात करूँ तो क्या है हमारे पास, शॉर्ट क्या है इसका, रिजॉल्विंग टाइम है। रिजॉल्विंग टाइम क्या है इसका, शॉर्ट है, ठीक है ना। बहुत देखो कितना कम रिजॉल्विंग टाइम था, यहाँ पे कितना जल्दी ये प्रोसेस हो गया था, टेन रेज पर माइनस सिक्स। उसके बाद जो पल्स जो जनरेट होगी वो प्रोपोर्शनल होगी एनर्जी ऑफ इंसिडेंट पार्टिकल, जो भी इंसिडेंट पार्टिकल आएगा उसी की प्रोपोर्शनल होगी ना, जो इलेक्ट्रॉनिक पल्स जनरेट हुई है। और जो लास्ट वन जो है इसका काउंटिंग रेट बहुत हाई होता है, ठीक है ना, काउंटिंग रेट जो है बहुत हाई होता है और कितना होता है, टेन रेज पर नाइन काउंट्स पर सेकेंड, ठीक है ना, इतने, इतने काउंट्स पर सेकेंड। पहले देखो जो पुराने काउंटर थे उसमें सिर्फ हंड्रेड पर मिनट की थी, अब देखो इसमें काउंट्स देखो कितने आ रहे हैं, टेन रेज पर नाइन काउंट्स पर सेकेंड, ठीक है ना। तो पर सेकेंड्स आप इतने काउंट्स आप मेजर कर सकते हो। तो ये जो स्किंटिलेशन डिटेक्टर हमने पढ़ा that is very important, ठीक है, तो इसको अच्छे से कर लेना। Thank you so much.